सभी प्यारे साथियों को गुड आफ्टरनून। मैं आपका दोस्त संकेत चौधरी स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Rojgar with Ankit पे। आशा करता हूं कि आप सभी बेहतरीन जबरदस्त जिंदाबाद होंगे। सर एमसीक्यू कराते हैं क्या बेटा? नहीं, थ्योरी क्लास चलती है अंजलि सिंह। सैटरडे में एमसीक्यू डिस्कस करते हैं, लेकिन अभी आपका एग्जाम जल्दी आ रहा है तो अभी मैं आपको थ्योरी ही कराऊंगा कल की क्लास में भी, और एमसीक्यू आपके मैं मैराथन क्लास लेके आऊंगा, ठीक है ना। एमसीक्यूज की मैराथन क्लास लेके आऊंगा आपके लिए। तो जल्दी से एक बार सभी प्यारे साथी क्लास से जुड़ेंगे। पूजा भाटी है, प्रीति यादव है, मोंटी पवार है, बहुत अच्छे सभी प्यारे साथी क्लास से जुड़े। लाइक शेयर कीजिए जल्दी से जो भी करना है, फिर स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। कल की क्लास में मैंने आपको बहुत सारी चीजें यानी कि सोलर सिस्टम के बारे में बताया। आज मैं Motion Of Earth, पृथ्वी की गतियाँ, पृथ्वी कैसे कैसे गति करती है, उन गतियों के क्या क्या फिनोमिना है, यहां चीजों को डिस्कस करेंगे, ठीक है ना भाई। ओ सर मैं तो सर को ना देखती, और बेटा कोई दिक्कत ना है, सर को मत देखो, क्लास देखो, आप क्लास पे ध्यान दो, ठीक है ना। अब अगर मैं बात करूं बच्चे आपसे, ठीक है ना भैया, ऐसे ब्लैक होल ही समझना है भैया, ब्लैक होल बता दूंगा मैं, निश्चिंत रहिएगा, ब्लैक होल के बारे में बताऊंगा। अभी फिलहाल जो चीजें क्रम में चल रही है ना उन्हें चलने दो, मैं करा दूंगा, निश्चिंत रहे। तेरा बेटा ब्लैक होल जरूर कराऊंगा मैं, कुछ हो या ना हो। तो उल्का क्या होते हैं, जिन्हें कई बार आप उल्का पिंड कहते हो, मैट्योर, ठीक है ना भाई। तो मेटेरॉइड्स बोलते हैं बेटा उल्का पिंड के लिए। और ये उल्का, उल्का और उल्का पिंड में अंतर ये है कि अगर आसमान में है और उसमें आग लग रही है तो वो बेटा उल्का है। जमीन पे जो उल्का पिंड का अधजला भाग जो जल नहीं पाता है वो जब जमीन पे आके गिर जाता है तो उसे उल्का पिंड कहते हैं। अगर आसमान में है तो उसे उल्का कहते हैं। तो उल्का में और उल्का पिंड में अंतर क्या है कि अगर आसमान में, कई बार क्या करते हो ना आप, कोई टूटता हुआ तारा जा रहा है उसमें आग लग रही है, कई बार आप पृथ्वी पे देखते होगे उसे शूटिंग स्टार कहते हैं। आप कई बार विश मांगते हो, विश अलग अलग हो सकती है अलग अलग जरूरत के आधार पर आपकी, ठीक है ना। कोई कह रहा है कि भाई मेरी नौकरी लग जाए, कोई कह रहा है कि मेरी मम्मी स्वस्थ रहें, कोई कुछ कह रहा है, अपनी अपनी विश है, कोई कह रहा है मुझे मेरा सोना बाबू मिल जाए। तो बेटा अलग अलग विश हो सकती है। तो जो टूटता तारा होता है जिसे देखकर आप विश मांगते हो वो उल्का होते हैं, उल्का पिंड होते हैं। बात समझ में आ रही है? इस उल्का पिंड को ही, उल्का को ही क्या बोलते हैं बच्चे? शूटिंग स्टार बोलते हैं। क्या कहा जाता है? Shooting star. इसे हम शूटिंग स्टार के नाम से जानते हैं। शूटिंग स्टार को मतलब बच्चे से हम टूटता तारा भी कहते हैं। किस नाम से जानते हैं? टूटता हुआ तारा। तो इसे हम टूटता तारा टूटता तारा कहते हैं। या बच्चे इसी का दूसरा नाम एक लूका भी होता है, लूका, ठीक है ना। तो लूका भी इसी का नाम है, तो लूका बोलो या इसे शूटिंग स्टार बोलो या फिर उल्का बोलो। ये उल्का पिंड बच्चे क्या करते हैं, सूर्य की परिक्रमा करते हैं, सूर्य के चारों ओर घूमते हैं, सूर्य की परिक्रमा करते हैं, सूर्य की परिक्रमा करते हैं। तो उल्का पिंड क्या करते हैं, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, घूमते हैं। लेकिन कई बार ये पृथ्वी के नजदीक से गुजरते हैं। कहां से गुजरते हैं बच्चे? पृथ्वी के नजदीक से। और जब पृथ्वी के नजदीक से गुजरते हैं तो पृथ्वी के ग्रेविटेशन के कारण, गुरुत्वाकर्षण के कारण ये पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश कर जाते हैं। तो भैया कई बार क्या होता है, जब ये पृथ्वी के निकट से गुजरते हैं, पृथ्वी के पास से गुजरते हैं, उल्का पिंड या उल्का, उल्का जब, उल्का जब पृथ्वी के निकट से गुजरते हैं, पृथ्वी के निकट से गुजरते हैं, निकट से गुजरते हैं, पृथ्वी के पास से गुजरते हैं, तो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के कारण ये वायुमंडल में प्रवेश कर जाते हैं। तो पृथ्वी के, पृथ्वी के ग्रेविटेशन के कारण, गुरुत्वाकर्षण के कारण, गुरुत्वाकर्षण के कारण ये वायुमंडल में प्रवेश कर जाते हैं, वायुमंडल में प्रवेश कर जाते हैं, एंट्री मार लेते हैं, प्रवेश कर जाते हैं। और वायुमंडल की एक परत होती है जिसे बोलते हैं मध्यमंडल, मीसोस्फीयर। मीसोस्फीयर में आके, मध्यमंडल में आके इनमें आग लग जाती है, जलने लगते हैं, ठीक है ना भाई। तो कहने का मतलब क्या है बच्चे, जब ये पृथ्वी के वायुमंडल में आ जाएंगे और वायुमंडल की एक परत है, आपसे एग्जाम में पूछता है कि उल्का पिंड पृथ्वी की किस परत में आके जलने लगते हैं, तो ध्यान रखिएगा ये पिंड, ये उल्का, ये उल्का पिंड जो मेटियोर्स हैं आपके, ठीक है ना, उल्का पिंड है, ये उल्का पिंड मीसोस्फीयर, मीसोस्फीयर यानी कि मध्यमंडल, मध्यमंडल, मीसोस्फीयर यानी कि मध्यमंडल में आकर फ्रैक्शन के कारण, घर्षण के कारण, घर्षण के कारण जलने लगते हैं, ठीक है ना भाई। तो ये घर्षण के कारण क्या है बेटा, इनमें आग लग जाती है। बात समझ में आ रही है? तो यहां तक आपके चीज समझ में आ गई होगी कि उल्का पिंड क्या होते हैं। उल्का पिंड एक प्रकार के पिंड हैं जो सूर्य की परिक्रमा करते हैं। कई बार ये ग्रेविटेशन के कारण पृथ्वी की वायुमंडल में प्रवेश कर जाते हैं और उल्का पिंड जब मीसोस्फीयर मध्य मंडल में पहुंचते हैं तो फ्रैक्शन के कारण इनमें आग लग जाती है, जलने लगते हैं। और जब इनमें आग लगती है तो इसे क्या बोलते हैं, इसे ही हम शूटिंग स्टार कहते हैं, शूटिंग स्टार कहते हैं। आपने कई बार सुना होगा कि उल्का पिंड गिरा है, तो इसका मतलब जो शूटिंग स्टार होता है जिसे देखकर आप विश मांगते हो वो उल्का पिंड होता है। बात क्लियर है? तो इतनी चीजें ही आपको यहां समझनी है और फालतू की चीजों में दिमाग नहीं लगाना है। ये आपका उल्का पिंड हो गया। अब जो डिस्कस करेंगे वो डिस्कस करेंगे बच्चे Motion Of Earth, यानी कि पृथ्वी की गतियां। तो पृथ्वी बेटा कितने प्रकार की गति करती है? Motion of earth, motion of earth यानी कि पृथ्वी की गतियां, पृथ्वी की गतियां। पृथ्वी गति करती है, गति का मतलब घूमती फिरती है। मैंने आपको, जब मैंने आपको कल पढ़ाया तो मैंने आपको बताया था कि कोई भी प्लैनेट, कोई भी ग्रह दो प्रकार से गति करता है, दो तरीके की गति करता है। ऐसे ही हमारी पृथ्वी भी दो प्रकार से गति करती है। एक जो गति होती है बच्चे आपकी, उसे कहा जाता है घूर्णन गति, पहली वाली फर्स्ट, उसे कहते हैं बच्चे घूर्णन गति। घूर्णन को रोटेशन कहा जाता है, रोटेशन। घूर्णन जो करती है पृथ्वी वो अपने अक्ष पर करती है। अक्ष मतलब अपने एक्सिस पे, एक्सिस पे करती है। एक्सिस मतलब अक्ष के। तो अक्ष के चारों ओर घूमना, मैंने आपको कल बताया कि अगर मैं एक ही स्थान पे खड़ा खड़ा ऐसे घूम रहा हूं, मतलब मैं अपने अक्ष पर घूम रहा हूं, एक ही स्थान पे खड़े खड़े चारों तरफ मैं पेन घुमा रहा हूं ऐसे ऐसे, पेन तो छोटा हो जाएगा और कुछ ले लें, ये ग्लास ले लें, ऐसा मानो आप ये ग्लास है, यही पृथ्वी है। तो पृथ्वी ऐसे ऐसे घूम रही है और साथ के साथ बेटा सूर्य के चारों ओर भी घूम रही है, यानी कि दो तरीके की गति पृथ्वी एक साथ करती है। तो घूर्णन जो होता है उसे रोटेशन कहते हैं। रोटेशन मतलब यानी कि अपने अक्ष पर घूमना। और एक होता है बेटा सूर्य के चारों ओर, इसे कहते हैं परिक्रमण। परिक्रमण, परिक्रमण को कहते हैं रेवोल्यूशन। रेवोल्यूशन, रेवोल्यूशन क्या होता है? परिक्रमण, परिक्रमा करना। परिक्रमा जो करती है पृथ्वी अपनी, वो ऑर्बिट में करती है। ऑर्बिट, ऑर्बिट मतलब अपनी कक्षा में। और कक्षा में जो परिक्रमा होगी बच्चे, ठीक है ना, कक्षा को निककर मत समझ लेना, कक्षा का मतलब ऑर्बिट, वो कहां करती है? सूर्य के चारों ओर घूमना, सूर्य के चारों ओर, सूर्य के चारों ओर, अराउंड the सन, ठीक है ना भाई, सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करती है।
चलो बहुत अच्छे, बात समझ में आ रही है, ध्यान से समझना है एक एक चीज यहां आपसे। अब देखो बात क्या समझनी है। अगर मैं बात करूं यहां आपसे, पृथ्वी जो अपने अक्ष पर परिक्रमा करती है उसमें उसमें क्या होता है? देखो समय कितना लगता है, टाइम कितना लगता है, समय, उसका जो समय है आप सभी जानते हैं तेईस घंटे छप्पन मिनट, छप्पन मिनट, ठीक है ना, इतना समय लेती है। कितना लेती है बच्चे जल्दी से बताओ? तेईस घंटे छप्पन मिनट का समय लेती है या अड़तालीस मिनट का समय लेती है? बताओ जल्दी से कितना लेती है? छप्पन मिनट का ही समय लेती है ना। कल बताए थे, याद होगा, थोड़ा सा याद करो। बिल्कुल तेईस घंटे छप्पन मिनट का समय लेती है। और ये जो समय है तेईस घंटे छप्पन मिनट का, इसमें ये लगभग कितना है? लगभग ये चौबीस घंटे के बराबर है। और चौबीस घंटे के ही हमारे क्या होते हैं? दिन रात होते हैं। तो भैया आपसे पूछेगा पृथ्वी पर जो दिन रात होते हैं वो किस कारण से होते हैं? रोटेशन के कारण होते हैं, घूर्णन के कारण। तो भैया ध्यान रखना है पृथ्वी की घूर्णन गति का फिनोमिना क्या काम करता है, यानी कि दिन रात होने का कारण क्या है। दिन रात होने का कारण, दिन रात होने का कारण अभी समझाऊंगा मैं। दिन रात होने का कारण, दिन रात होने का कारण है पृथ्वी की घूर्णन गति, यानी कि पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना। यानी कि बच्चे दिन रात हो रहे हैं, इसलिए दिन रात घूर्णन से होते हैं, इसलिए पृथ्वी की जो घूर्णन गति होती है इसे हम डेली मोशन के नाम से भी जानते हैं। डेली मोशन, डेली मोशन को बोलते हैं बच्चे आपका दैनिक गति। क्या बोलते हैं? दैनिक गति। दैनिक गति क्यों कहते हैं? क्योंकि इसके कारण हमारी पृथ्वी पर दिन रात होते हैं। ठीक है ना भाई? बिल्कुल। तेईस घंटे चार सेकंड और लिख लेना, लिखना चाहो, मैंने लिखा नहीं है, मैंने आपको आइडिया बता दिया है, पिछले क्लास में लिखवा रखा है सारी चीजें, ठीक है ना, तो ध्यान रखिएगा यहां तक। अब देखो अगर एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन पूछ ले कि पृथ्वी अपने अक्ष पर अगर घूमना बंद कर दे तो क्या होगा, पृथ्वी घूमनी बंद हो जाए तो क्या क्या घटना घटित होगी। देखो भैया अगर मैं आपसे बात करूं, सीधी सी बात समझनी है, यहां ध्यान से देखना है जो मैं आपको समझाने वाला हूं। इधर है आपके सूर्य देवता, ये सूरज है। इधर है आपकी पृथ्वी देवी, ये आपकी अर्थ है। अर्थ को आप हल्का ब्लू सा लेंगे जिससे कि और अच्छे से समझ में आए तुम्हारे। ये है आपकी पृथ्वी, आप सभी जानते हैं पृथ्वी छोटी है, सूर्य बड़ा है, तो हमने छोटे बड़े ले लिए, यानी कि ये आपका अर्थ हो गया अर्थ, पृथ्वी, और ये आपका सन हो गया, सूर्य हो गया। बिल्कुल बहुत अच्छी बात है गुरुजी। अब देखो आपको ये बात पता है, हम हमेशा नॉर्मल जब बनाते हैं तो नॉर्थ पोल यहां लिखते हैं, नॉर्थ पोल यानी कि उत्तरी ध्रुव, यहां दक्षिणी ध्रुव लेते हैं साउथ पोल, लेकिन एक्चुअल में नॉर्थ पोल यहां है नहीं। आप कहोगे गुरुजी फिर कहां है नॉर्थ पोल? यानी कि पृथ्वी अपने अक्ष पर आपको पता है 23 डिग्री के एंगल से झुकी हुई है, तो नॉर्थ पोल यहां है और पृथ्वी का साउथ पोल यहां है, दक्षिणी ध्रुव यहां है। इतना तो समझते हैं ना आप। ये कौन है? उत्तम कुमार। बेटा अगर तुम्हें फास्ट पढ़ना है तो बाद में देख लेना डबल की स्पीड पे, ऐसे ही समझाऊंगा कि चीजें समझ में आनी चाहिए, थोड़ा शांति रखो, ठीक है ना, ज्यादा जल्दबाजी मत करो। अब देखो सूर्य का प्रकाश कहां पहुंचेगा बच्चे? पृथ्वी के ऊपर पहुंचेगा, बिल्कुल बिल्कुल पहुंचेगा जी, पहुंचा दो। सूर्य एक टॉर्च की तरह ही तो काम करता है, ये पहुंच गया प्रकाश, ठीक है ना। अब देखो भाई एक चीज समझो छोटी सी कि जो सूर्य का प्रकाश आएगा, जो सूर्य का प्रकाश आएगा वो पृथ्वी के कौन से वाले हिस्से में आएगा? जो हिस्सा पृथ्वी का सूर्य के सामने होगा, ठीक है ना भाई, ये वाला हिस्सा, यानी कि जो पीला कलर का आपको हिस्सा दिखाई दे रहा है, इस वाले पोर्शन में क्या होगा? डे होगा, यानी कि दिन होगा। आप कहोगे गुरुजी ये वाला जो काला वाला हिस्सा है, तो भैया इस काले वाले हिस्से में रात होगी, क्योंकि ये अपोजिट डायरेक्शन में है, नाइट होगी। अब देखो पृथ्वी जो घूमती है वो किधर घूमती है? देखो वेस्ट डायरेक्शन ये है, ये पश्चिम है, ये पूर्व दिशा है, यानी कि पृथ्वी ऐसे घूमती है पश्चिम से पूर्व अपने अक्ष पर। एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है पृथ्वी कैसे घूमती है? पश्चिम से पूर्व दिशा में घूमती है, ठीक है ना भाई। अब अगर मैं बात करूं यहां बच्चे आपसे, जो चीज आपको थोड़ी सी समझनी है कि पृथ्वी पर अगर मैं यहां खड़ा हुआ हूं यहां, तो मैं अंधेरे में हूं, लेकिन पृथ्वी का ये स्थान 12 घंटे बाद यहां पहुंच जाएगा और पृथ्वी का ये वाला स्थान 12 घंटे बाद घूमकर यहां आ जाएगा। बात समझ में आई? क्योंकि पूरा चक्कर पृथ्वी 24 घंटे में पूरा कर रही है। लेकिन पृथ्वी अगर अपने अक्ष पर घूमना बंद कर दे, ना घूमे, तो पृथ्वी के आधे हिस्से में जो हिस्सा सूर्य के सामने है उसमें दिन होगा और आधे हिस्से में रात होगी हमेशा। तो दिन रात क्यों होते हैं? क्योंकि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है। तो इस हिस्से में तो आ रही है सूर्य का प्रकाश, लेकिन विपरीत हिस्से में थोड़ी ना सूर्य का प्रकाश जा रहा है, ठीक है ना भाई। अब देखो एक चीज और छोटी सी समझो, यानी कि आप सूर्य हो और मैं पृथ्वी हूं, ऐसा मान लेते हैं, ठीक है ना। अभी मेरा ये आगे वाला हिस्सा आपके सामने है, ठीक है ना भाई। तो अभी मेरे आपसे लाइट आ रही है, मेरे ऊपर पड़ रही है लाइट, ठीक है ना। आप टॉर्च मार रहे हो मेरे ऊपर, आप सूर्य हो ऐसा मानो, आगे वाले हिस्से में दिन है।
पीछे मेरी कमर की साइड रात होगी, लेकिन मैं पृथ्वी हूं, मैं घूम जाती हूं, ऐसे करके मैं घूम गया। बारह घंटे बाद क्या हुआ? बारह घंटे बाद बच्चे मेरी कमर वाली साइड में प्रकाश होगा, क्योंकि आपकी साइड से सूर्य तो फिक्स है अपनी जगह, पीछे वाली साइड जहां मेरे फेस वाली साइड है अब वहां अंधेरा हो जाएगा। फिर मैं बारह घंटे बाद फिर से आपके सामने आ गया, यानी कि फिर से क्या हो गया, उजाला हो गया मेरे आगे वाले साइड। ये पूरा प्रोसेस कितने दिन में होता है, कितने समय में होता है? चौबीस घंटे में लगभग, ठीक है ना। बात क्लियर है यहां तक? जल्दी से बताओगे, ठीक है ना। हाँ, जिधर अंधेरा होगा उधर रात होगी, जिधर बेटा जो हिस्सा पृथ्वी का सूर्य के सामने होगा वहां दिन होगा। यहां तक बात क्लियर है। पृथ्वी की दैनिक गति कहते हैं इसे, आपको पता है। पृथ्वी अपने अक्ष पर कितना झुकी हुई है, सभी चीजें मैंने आपको बताई हैं। 23 एंड हाफ डिग्री, यानी कि साढ़े तेईस डिग्री के एंगल से पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है। इसे हम अक्षीय झुकाव भी कहते हैं, अक्षीय झुकाव, एक्सिस टिल्ट कहा जाता है इसे। बात समझ में आ रही है ना? तो पृथ्वी के घूर्णन के कारण, अपने अक्ष में घूमने के कारण ही दिन रात होते हैं, ध्यान रखिएगा। यानी कि अगर पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमना बंद कर दे तो क्या होगा? यानी कि पृथ्वी के एक हिस्से में दिन, यानी कि मैं पृथ्वी हूं, मैं हमेशा ऐसी रहूं, इधर उधर ना घूमूं बेटा, तो क्या क्या फिनोमिना बनेगा? आपका प्रकाश सिर्फ मेरे मुंह पे पड़ेगा, यानी कि सामने वाले हिस्से में कमर मेरी हमेशा कैसी रहेगी? अंधेरे में। बात क्लियर है ना? ठीक है, अब देखो यहां ध्यान से देखिएगा, इधर आ जाइएगा। दूसरी चीज है बच्चे आपकी पृथ्वी का परिक्रमण, और पृथ्वी परिक्रमा जो करती है वो अपनी ऑर्बिट में करती है, कक्षा में करती है और सूर्य के चारों ओर करती है। परिक्रमा करने में पृथ्वी को कितना समय लगता है? तीन सौ पैंसठ दिन, ठीक है ना, अड़तालीस सॉरी पांच घंटे, पांच घंटे अड़तालीस मिनट और अड़तालीस सेकंड, यह समय लगता है। देखो भैया आपको पता है, यानी कि तीन सौ पैंसठ दिन की ही पृथ्वी पर एक साल होती है, एक वर्ष होता है। इसीलिए ये जो होती है ना, ये जो गति होती है पृथ्वी की परिक्रमण गति, इसे हम वार्षिक गति यानी कि एनुअल मोशन भी कहते हैं। वार्षिक गति, क्योंकि इसके कारण पृथ्वी पर वर्ष होते हैं, साल बनते हैं, ठीक है ना भाई। तो वार्षिक गति भी कहते हैं, एनुअल मोशन। तो पृथ्वी को अपने सूर्य के चारों तरफ एक परिक्रमा करने में कितना समय लगता है? तीन सौ पैंसठ दिन पांच घंटे अड़तालीस मिनट अड़तालीस सेकंड। ये जो आपके बाकी के बचे हुए, देखो तीन सौ पैंसठ दिन की तो एक साल हो जाती है, ये जो बाकी के यानी कि लगभग छह घंटे के बराबर है इस समय, ये चार वर्ष के छह घंटे ऐड होते हैं, चार वर्ष के छह घंटे यानी कि छह चौक चौबीस, यानी कि एक दिन बन जाता है, एक दिन। और ठीक है ना, एक दिन हो गया ना, चौबीस घंटे हो गए, ट्वेंटी फोर आवर, एक दिन हो गया है, एक दिन हो गया यानी कि ट्वेंटी फोर आवर।
बात क्लियर हो रही है? 24 घंटे बने और ये 24 घंटे हर चौथे वर्ष लीप वर्ष होती है और फरवरी आपकी, फरवरी माह कितने का हो जाता है? 29 का हो जाता है चौथे महीने, ठीक है ना? तो यही लीप वर्ष बनाते हैं। ये जो बचे हुए आपके छह घंटे हैं, ये फरवरी में हर चौथे साल, हर चार वर्ष बाद जुड़कर, हर चार वर्ष बाद जुड़कर लीप ईयर का निर्माण करते हैं, ठीक है ना भाई? अब देखो मैं बात करूँ यहाँ आपसे, जो पृथ्वी की परिक्रमण गति होती है, परिक्रमा करती है, परिक्रमण गति से क्या होता है? तो भैया परिक्रमण गति के कारण पृथ्वी पर ऋतु परिवर्तन होता है। इसका फिनोमिना क्या है? इससे तो दिन रात होते हैं, तो ऋतु परिवर्तन का कारण क्या है? ऋतु परिवर्तन एग्जाम में पूछेगा, ऋतु परिवर्तन का कारण। ऋतु परिवर्तन होती है ना भैया, कभी सर्दी आती है, कभी गर्मी आती है पृथ्वी पर भारत में, ठीक है ना, आपने देखा होगा। तो ऋतु परिवर्तन का कारण क्या है? ऋतु परिवर्तन के दो कारण हैं, दो कारण बच्चे, एक फिनोमिना काम नहीं करता, दो काम करते हैं। एक क्या? एक तो है पृथ्वी की परिक्रमण गति, ठीक है ना, एक तो रेवोल्यूशन परिक्रमण, एक तो परिक्रमण और दूसरा पृथ्वी का अक्षीय झुकाव, एक्सिस टिल्ट, अक्षीय झुकाव, यानी कि इन दोनों वजहों से, इन दो कारणों की वजह से पृथ्वी पर ऋतु परिवर्तन होता है, सिर्फ परिक्रमण के कारण नहीं होता है, ठीक है ना भाई। तो यहाँ बात समझ में आई, मैंने आपको क्या समझाया? दैनिक गति की वजह से दिन रात होते हैं। अगर पृथ्वी घूर्णन करना बंद कर दे तो पृथ्वी पर दिन रात होने बंद हो जाएँगे। अगर पृथ्वी परिक्रमण करना बंद कर दे तो ऋतु परिवर्तन होना बंद हो जाएगा। अक्षीय झुकाव भी ऋतु परिवर्तन का एक महत्वपूर्ण घटक है। ये दोनों चीजें मिलकर, दोनों चीजें मिलकर ऋतु परिवर्तन यानी कि सीजन चेंज कराती हैं, ठीक है ना। और पृथ्वी का परिक्रमण पथ पर झुकाव कितना है? साढ़े छियासठ डिग्री, मैंने ये बात आपको बताई थी। अब देखो छोटी सी चीज जो आपको समझनी है, जो मैं आपको समझाने वाला हूं, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो कभी-कभी क्या होता है बच्चे, कभी-कभी क्या होता है, यहां हम समझो, ध्यान से समझो, कभी-कभी दिन बड़े होते हैं और रातें छोटी हो जाती हैं। आपने देखते होगे ऐसे, शीत ऋतु जब पड़ती है तो शीत ऋतु में भारत में क्या होगा, दिन छोटा हो जाएगा, रात बड़ी हो जाएगी। होता है ऐसा? नहीं होता है? जल्दी से बताओ इसका कारण क्या है। अब देखो ऐसा मानो आप, ये हमारी पृथ्वी है, पृथ्वी छोटी है, सूर्य देवता बड़े हैं आपके, तो आप बेहतरीन तरीके से बात जानते हो कि यहां उत्तरी ध्रुव है, नॉर्थ पोल है, ये नॉर्थ पोल है आपका, ठीक है ना। यहां पर जाओगे आप, थोड़ा सा ठीक करके बना लेते हैं, ये आपका नॉर्थ पोल है क्योंकि पृथ्वी साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। ये आपका साउथ पोल है, साउथ पोल। आपको पता है पृथ्वी के बीचों बीच से एक रेखा जाती है जिसे बोलते हैं हम जीरो डिग्री अक्षांश, इक्वेटर कहते हैं। ये जीरो डिग्री अक्षांश है। इसके ऊपर आपको पता है कर्क रेखा है, कर्क रेखा यहां पे ये कर्क रेखा है, ठीक है ना, यहां मकर रेखा है। थोड़ा ऊपर नीचे बन जाए तो आप एडजस्ट कर लेना, हालांकि मैं कोशिश कर रहा हूं कि बिल्कुल सटीक ही बना पाऊं। यहां कर्क रेखा है, यहां आपकी मकर रेखा है, ये मकर रेखा, ठीक है ना। ये बीच में क्या है, इक्वेटर है। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचता है, पहुंचा दो, पहुंचा दो बच्चे, ठीक है ना भाई। सूर्य का प्रकाश देख रहे हो आप, पृथ्वी पर पहुंच रहा है, बिल्कुल पहुंच रहा है, पहुंचा दिया हमने। अब आप एक चीज देखोगे कि जो सूर्य का प्रकाश आ रहा है, देखो भाई जीरो डिग्री अक्षांश के ऊपर उत्तरी गोलार्ध है, जीरो डिग्री अक्षांश के नीचे दक्षिणी गोलार्ध है, ठीक है ना। यहां पर जो प्रकाश पहुंच रहा है वो इतने हिस्से में पहुंच रहा है, यहां तक पहुंच रहा है। ध्यान से समझना है, जो यही दिन रात छोटे बड़े होने का कारण है। अब देखो यहां पर क्या है, ये ऐसे है इस तरीके से, ये वाला जो हिस्सा होगा इसमें दिन होगा, दिन, ठीक है ना। तो यहां पर दिन है, यहां पर दिन है पूरे में, ठीक है ना, ये पूरा हिस्सा दिन का है और यहां पर रात है। अब आप क्या देख रहे हो, जब पृथ्वी इस वाली साइड में है सूर्य के, तो देखो नॉर्थ पोल पर तो प्रकाश जा रहा है, लेकिन साउथ पोल पर प्रकाश नहीं पहुंच रहा है, क्योंकि दिन केवल इस हिस्से में जहां जहां व्हाइट दिख रहा है आपको, ठीक है ना। यानी कि आप कहोगे गुरुजी साउथ पोल पर लाइट क्यों नहीं जा रही है, क्योंकि बच्चे पृथ्वी झुकी हुई है, तो साउथ पोल अपोजिट डायरेक्शन में चला जाता है। और यहां देखोगे आप, यहां ये जो रात वाले है ना, रात वाली सिचुएशन, ये रात को दिखा रहा है, रात बड़ी हो रही है, ठीक है ना, रात बड़ी हो रही है दक्षिणी गोलार्ध में, दिन छोटे हो रहे हैं। यहां उत्तरी गोलार्ध में दिन बड़े हो रहे हैं और रातें छोटी हो रही हैं, ठीक है ना। और ये जो रेखा होती है ना, जहां तक प्रकाश पहुंचता है, इसे दीप प्रदीप्ति वृत्त कहा जाता है। ये जो लाइन है ना, ये वाली लाइन, ये वाली, ये वाली जो लाइन है, ये वाली जो रेखा है बच्चे, ठीक है ना, इसे क्या बोलते हैं, इसे प्रदीप्ति वृत्त, यानी कि जहां तक प्रकाश पहुंचता है उसे बताती है। तो इस रेखा को जहां तक प्रकाश पहुंच रहा है प्रदीप्ति वृत्त कहा जाता है। प्रदीप्ति वृत्त इसे बोलते हैं बच्चे, circle of, circle of Illumination, circle of illumination के नाम से इसे जानते हैं। तो अगर आपसे मैं कहूं कि दिन रात की अवधि में अंतर, दिन रात छोटे बड़े होने का कारण क्या है, कभी उत्तरी गोलार्ध में दिन बड़े, कभी रातें छोटी, कभी रातें बड़ी, कभी दिन छोटे, तो ध्यान रखिएगा दिन रात, दिन रात छोटे बड़े होने का कारण, दिन रात छोटे बड़े होने का कारण क्या है? पृथ्वी का अपने अक्ष पर झुकाव होना, पृथ्वी का अक्षीय झुकाव, पृथ्वी का अक्ष पर झुका होना यानी कि अक्षीय झुकाव ही दिन रात छोटे बड़े होने का कारण बनता है, ध्यान रखिएगा। ठीक है ना भाई, बहुत अच्छे। तो बात क्लियर हो गई है यहां तक जो चीजें मैंने आपको बताई हैं कि भैया आप यहां देख रहे हो कि यहां उत्तरी गोलार्ध में दिन बड़े हैं, ये व्हाइट वाला डंडा बड़ा है, दक्षिणी गोलार्ध यहां ब्लू वाली रेखा से स्टार्ट हो रहा है, दिन रात मतलब दिन छोटा हो गया है, रातें बड़ी हो गई हैं। अब अगर मैं रात को दिखाना चाहूं तो यहां देखो मैं इस ग्रीन कलर से दिखा रहा हूं, ये दक्षिणी गोलार्ध है, और यहां पर रातें देख रहे हो ना, ये ग्रीन कलर वाली जो है आपकी ये रातें हैं, यानी कि रातों की लंबाई ज्यादा है। यहां देखोगे यहां उत्तरी गोलार्ध में रातें छोटी हैं क्योंकि ये रेखा छोटी बन रही है, दिन बड़े हो रहे हैं यहां पर, ठीक है ना। तो ऐसे करके थोड़ा सा आपको समझना है, समझ में आ गया ना सभी बच्चों के। सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन कहा जाता है इसे, प्रदीप्ति वृत्त के नाम से जानते हैं। अब देखो सीजन चेंज कैसे कैसे होता है, ऋतु परिवर्तन कैसे होता है, ध्यान से समझना है, ठीक है ना। ऋतु परिवर्तन को थोड़ा सा मैं आपको समझाता हूं, जो यहां से एग्जाम में बार बार प्रश्न बन जाता है। सूर्य देवता बना दीजिए बीचों बीच में, ये आपके सन है, सूर्य है, ठीक है ना। और सूर्य के बाद हमें पृथ्वी की भी जरूरत पड़ेगी बेटा, बिना पृथ्वी के तो काम होने वाला है नहीं। तो यहां पृथ्वी की चार कंडीशन हमें बनानी पड़ेंगी, ठीक है ना। छोटी बड़ी बन जाए तो भाई थोड़ा एडजस्ट कर लेना, ठीक है ना। चलो आ जाओ। चलो आप सभी जानते हैं, क्या जानते हैं, सब कुछ जानते हो आप। चलो ठीक है ना, चार पृथ्वी बना दी। अब चार पृथ्वी क्यों बनाई है, हम चार कंडीशन लेते हैं। हमारी पृथ्वी जो परिक्रमा करती है वो एक साल में करती है सूर्य की, ठीक है ना, और इस तरीके से करती है। पश्चिम दिशा है, पश्चिम से पूर्व में जाएगी, फिर इस पश्चिम से फिर पूर्व में जाएगी, फिर इस पश्चिम से फिर पूर्व में जाएगी और फिर इस पश्चिम से फिर पूर्व में जाएगी। आप समझ में आ रही है? तो ये एक पूरा सूर्य का चक्कर लगाती है। और ये कैसा पथ होता है? इलिप्टिकल पथ होता है, दीर्घ वृत्ताकार मार्ग होता है, यानी कि कभी सूर्य के नजदीक चली जाती है, कभी सूर्य से दूर चली जाती है। ये हमारे सूर्य देवता हैं, यानी कि ये हमारा सन है, ये हमारी अर्थ है, पृथ्वी है। अब देखो ध्यान से समझना है, अगर मैं बात करूं बच्चे यहां आपसे नॉर्थ पोल कहां है? भैया नॉर्थ पोल का तो पता ही है आपको, झुकी हुई है पृथ्वी। तो भैया यहां आपका पृथ्वी का नॉर्थ पोल है, यहां पृथ्वी का साउथ पोल है, दक्षिणी ध्रुव है। पृथ्वी के बीचों बीच से क्या जाती है? जीरो डिग्री अक्षांश। ठीक है भाई, यहां भी बना दोगे, यहां पृथ्वी का नॉर्थ पोल है, यहां पृथ्वी का इधर जाओगे साउथ पोल है, पृथ्वी झुकी हुई है यहां पे साढ़े तेईस डिग्री, ठीक है ना। तो ये पृथ्वी पर इक्वेटर है। यहां पृथ्वी का नॉर्थ पोल होगा, उत्तरी ध्रुव, यहां पृथ्वी का साउथ पोल होगा, दक्षिणी ध्रुव, ठीक है ना, साउथ पोल, और यहां इक्वेटर होगा, भूमध्य रेखा, ठीक है ना, ये भूमध्य रेखा है। यहां नॉर्थ पोल होगा पृथ्वी का, ये नॉर्थ पोल है, यहां जाओगे इधर साउथ पोल है, दक्षिणी ध्रुव है, यहां इक्वेटर है, भूमध्य रेखा है। ये रही, ये चार कंडीशन बना ली हमने, बना ली ना चार परसेंट। ठीक है चलो, अब देखो यहां ध्यान से समझना है, यहां ध्यान से समझोगे, जब ये आपकी भूमध्य रेखा है तो यहां कर्क रेखा होगी और यहां बच्चे आपकी मकर रेखा होगी, यहां कर्क रेखा होगी, यहां आपकी मकर रेखा होगी, यहां कर्क रेखा होगी, यहां मकर रेखा होगी, यहां कर्क रेखा होगी, यहां आपकी मकर रेखा होगी। पृथ्वी पर भारत कहां स्थित है, भारत की लोकेशन कहां है? आप लगाओगे भारत यहां पे है, कर्क रेखा बीचों बीच से जाती है, ये ना, कर्क रेखा बीचों बीच से जाती है, भारत यहां है। मैं छोटा सा दिखा रहा हूं यहां पे, तो पृथ्वी छोटी सी बन सकती है बेटा, ठीक है ना। यहां समझ में आ रही है ना, भारत की लोकेशन कहां है, कर्क रेखा पर है, भारत यहां है। अब ध्यान से समझो, अब देखो सूर्य का प्रकाश डालते हैं पृथ्वी पर, डाल दो कोई दिक्कत नहीं है, डालना तो पड़ेगा ही भाई, बिना प्रकाश डाले तो काम चलने वाला है नहीं। यहां एक काम करो, प्रकाश भेजो, प्रकाश ये जा रहा है, प्रकाश, सूर्य देवता का प्रकाश आ रहा है पृथ्वी पर, ठीक है ना। देखो भाई यहां आप क्या देख रहे हो कि प्रकाश इतने हिस्से में पहुंच रहा है, ये वाला हिस्सा देखो भाई, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे मैं हाथ से बना रहा हूं, हो सकता है, लेकिन आप क्या देख रहे हो, क्या नॉर्थ पोल पे तो लाइट पहुंच रही है, साउथ पोल पर लाइट नहीं पहुंच रही है। यहां देख रहे हो ना, ये कर्क रेखा है, कर्क रेखा पर सूर्य की किरणें सीधी पड़ रही हैं, कर्क रेखा पे पड़ रही हैं।
यहां कर्क रेखा पर सूर्य की किरणें सीधी पड़ रही हैं, विषुवत रेखा पर नहीं पड़ रही हैं, ठीक है ना भाई। ये कर्क रेखा पर सामने चमक रहा है सूर्य। ये जो सिचुएशन बनती है कब बनती है? ये बनती है बेटा 21 जून को। ये स्थिति कब की है? 21 जून की स्थिति है। आपने देखा होगा 21 जून को भारत में, भारत कहां है? कर्क रेखा पर। भारत में गर्मी होती है। कारण क्या है? क्योंकि सूर्य का प्रकाश जून के महीने में सीधा सीधा कहां पड़ता है? कर्क रेखा पर पड़ता है, ठीक है ना भाई। तो ये जो है बच्चे आपकी 21 जून की कहानी है। अब अगर मैं बात करूं आपसे, इस स्थिति को किस नाम से जानते हैं? इसे ग्रीष्म संक्रांति कहते हैं। ग्रीष्म संक्रांति को सोलर सोलिस्टिस कहा जाता है, ठीक है ना। इसे का, क्या कहा जाता है? 21 जून को जब सूर्य की किरणें कहां पड़ती हैं? कर्क रेखा पर। तो कर्क रेखा पर पहुंच जाती है सूर्य की किरणें। इसे क्या कहते हैं बच्चे? इस इस स्थिति को अपनी नोटबुक में नोट करना है। इसे क्या कहते हैं? इसे हम ग्रीष्म संक्रांति कहते हैं। ग्रीष्म संक्रांति। एग्जाम में क्या पूछेगा? एग्जाम में आपसे पूछेगा ग्रीष्म संक्रांति, समर सोलिस्टिस, ठीक है ना भाई। आपसे पूछेगा ग्रीष्म संक्रांति कब होती है? 21 जून को। अब अगर मैं बात करूं बच्चे, 21 जून को जब सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर होंगी तो 21 जून का दिन उत्तरी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन हो जाएगा, क्योंकि किरणें कहां पड़ रही हैं? कर्क रेखा पर। तो 21 जून उत्तरी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन है। 21 जून उत्तरी गोलार्ध का गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन होता है। और जब बड़ा दिन होगा बेटा तो छोटी रात भी तो होगी, तो 21 जून की रात उत्तरी गोलार्ध की सबसे छोटी रात होती है। बात क्लियर हो रही है थोड़ी सी? किसी को कोई डाउट तो ना है बेटा यहां? बताओ जल्दी फटाफट, क्या दिक्कत हो रही है? चलो बहुत अच्छे। तो सनलाइट परपेंडिकुलर होती है जून के महीने में, जिसमें ग्रीष्म संक्रांति यानी कि गर्मी पड़ती है उत्तरी गोलार्ध में, कर्क रेखा पर सूर्य की लंबवत किरणें हैं। 21 जून को कहा जाता है ग्रीष्म संक्रांति, समर सोलिस्टिस कहा जाता है बेटा, ध्यान रखिएगा। और उत्तरी गोलार्ध का 21 जून सबसे बड़ा दिन होता है, ठीक है ना। बात क्लियर है, बहुत अच्छे। अब देखो यहां समझो, दूसरी कंडीशन समझो। दूसरी कंडीशन क्या कह रही है आपसे? यहां सूर्य है, यहां पृथ्वी है, सूर्य का प्रकाश बेटा फिर डाल दो पृथ्वी के ऊपर। देखो यहां से पृथ्वी को यहां पहुंचने में कितना समय लगेगा? छह महीने का। फिर यहां से वहां पहुंचने में फिर छह महीने का, तभी तो एक साल में पूरा चक्कर लगाएगी। यहां भेज दो, अब मैं तुम्हारे सामने भेज रहा हूं, मेरे घर की बात नहीं है भेजना लाइट। तुम कहो गुरुजी तुमने तो ज्यादा कम लाइट भेज दी, तो बेटा इतनी भेज रहा हूं जितनी आप कह रहे हो। अब देखो यहां तक बात समझो, ये साउथ पोल है, ठीक है ना भाई। अब ये जो कंडीशन बनती है, ये जो स्थिति बनती है, यहां देखो प्रकाश जाएगा, प्रकाश कहां पड़ेगा लंबवत, प्रकाश कहां पड़ेगा लंबवत, मकर रेखा पर पड़ रहा है। लाइट सूर्य की कहां जा रही है बच्चे, मकर रेखा पर जा रही है। मकर रेखा पर कौन स्थित है, ऑस्ट्रेलिया। बाहर देखो इस वाले हिस्से में क्या होगी, इस वाले हिस्से में गर्मी होगी, ये वाला हिस्सा जो है, ठीक है ना, यहां वाला। लेकिन इधर देख रहे हो इंडिया जहां पर है कर्क रेखा है, कर्क रेखा पे नहीं पड़ रही है। अब किरणें ज्यादा कहां पड़ रही हैं, यानी कि परपेंडिकुलर मकर रेखा पर पड़ रही हैं, ठीक है ना भाई, यानी कि मकर रेखा है नीचे वाली, तो मकर रेखा पर सूर्य की किरणें पड़ रही हैं। और ये कब होता है, तो बच्चे ये होता है 22 दिसंबर को। और जब बच्चे गर्मी पड़ रही थी भारत में जून में, तो दिसंबर में भारत में ठंड पड़ेगी। क्यों? क्योंकि सूर्य की लंबवत किरणें तो मकर रेखा पर पहुंच गई हैं, कर्क रेखा पर नहीं पड़ती हैं। तो ये कंडीशन जो होती है कब की होती है, ये होती है 22 दिसंबर की स्थिति। 22 दिसंबर को सूर्य की किरणें लंबवत कहां होती हैं, मकर रेखा पर, मकर रेखा पर, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पे, ठीक है ना भाई, मकर रेखा पर। और बच्चे 22 दिसंबर का दिन, जब ये 22 दिसंबर का दिन होगा तो ये दक्षिणी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन होगा। और ऑस्ट्रेलिया में क्या पड़ेगी दिसंबर के महीने में, गर्मी, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया कहां पर है, मकर रेखा पर। दक्षिणी गोलार्ध का, दक्षिणी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन होगा, सबसे बड़ा दिन, ठीक है ना। तो दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन और सबसे छोटी रात कब होती है, 22 दिसंबर को, ठीक है ना भाई, बात क्लियर है, यहां तक चीजें समझी। इस सिचुएशन को जब 22 दिसंबर को सूर्य की किरणें मकर रेखा पर होती हैं, इसे क्या कहा जाता है, इसे बच्चे शीत संक्रांति के नाम से जानते हैं। इसे क्या बोलते हैं बच्चे, शीत संक्रांति के नाम से जानते हैं। एग्जाम में आपसे पूछे कि शीत संक्रांति कब होती है, यानी कि इसे कहा जाता है विंटर सोलिस्टिस, विंटर सोलिस्टिस, ठीक है ना भाई, बात समझ में आ रही है। तो ये सिचुएशन बन गई दो, आपकी समझ में आ गई होंगी। अब देखो बच्चे, दो स्थिति और बची पृथ्वी की। तो यहां तो सर्दी होगी, देखो भारत में जब दिसंबर के महीने में ऑस्ट्रेलिया में गर्मी होगी तो भारत में सर्दी होगी। तो आप अगर कभी भी ये सोचते हो ना कि उपसौर अपसौर के कारण गर्मी सर्दी होती है, तो ऐसा नहीं है।
उपसौर अपसौर के कारण, उपसौर अपसौर मतलब पृथ्वी के नजदीक आने और दूर जाने के कारण गर्मी सर्दी या तापमान में बदलाव नहीं होता है। सूर्य की परिक्रमा करने और अक्षीय झुकाव के कारण ही ऋतु परिवर्तन होता है। ठीक है ना। अब देखो यहां ध्यान से समझना है, ये दो सिचुएशन कैसी हैं? दो सिचुएशन ऐसी हैं, एक सिचुएशन है इसमें 23 सितंबर की। देखो भाई, जुलाई के बाद अगस्त और सितंबर, तीन महीने बाद सूर्य कहां होगा? यहां होगा। सितंबर के बाद अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, तीन महीने बाद यहां होगा। दिसंबर के बाद जनवरी, फरवरी और मार्च में यहां होगा। अप्रैल, मई और जून, तीन तीन महीने का चक्र है पूरा। ठीक है ना भाई। तो यहां की बात करूं तो सूर्य बच्चे यहां जब होता है तो ये सिचुएशन होती है 23 सितंबर की। 23 सितंबर को सूर्य की किरणें कहां पड़ती हैं? देखो ध्यान से देखना है, ध्यान से देखना है कहां पड़ रही हैं। ले आओ किरणों को। सूर्य की किरणें कहां पड़ती हैं बच्चे? सूर्य की किरणें कहां पड़ती हैं? विषुवत रेखा पर होती हैं, इक्वेटर पे पड़ती हैं, इक्वेटर के ऊपर। सूर्य कहां लंबवत होता है? 23 सितंबर को सूर्य की लंबवत किरणें कहां पड़ती हैं? इक्वेटर के ऊपर, विषुवत रेखा, इक्वेटर पे लंबवत होता है, जिसे भूमध्य रेखा बोलते हैं। भूमध्य रेखा इक्वेटर के ऊपर परपेंडिकुलर होता है। इस सिचुएशन को क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं बच्चे शरद विषुव। क्या बोलते हैं बच्चे इसे? शरद विषुव के नाम से जानते हैं। कई बार एग्जाम में पूछता है शरद विषुव कब होता है, तो भैया 23 सितंबर को होता है शरद विषुव। इक्विनॉक्स के नाम से इसे जानते हैं। बात क्लियर है? अब देखो अभी बताऊंगा एक चीज और आपको जो समझनी है। देखो अगर मैं बात करूं, मतलब बेटा जून के महीने में तो उत्तरी गोलार्ध के दिन बड़े होंगे, दिसंबर के महीने में दक्षिणी गोलार्ध के दिन बड़े होंगे, लेकिन जो 23 सितंबर का दिन होता है यहां पर क्या है, सूर्य की किरणें यानी कि विषुवत रेखा पर परपेंडिकुलर पड़ती हैं। ऐसे ही अगर मैं बात करूं यहां पर एक दिन और आता है 21 मार्च का, वो दिन होता है बच्चे आपका 21 मार्च का। 21 मार्च, 21 मार्च की आप जब स्थिति चेक करोगे तो यहां सूर्य की किरणें, फिर प्रकाश जाएगा सूर्य का, ठीक है ना। सूर्य का प्रकाश कहां पड़ता है? सूर्य का प्रकाश फिर से इक्वेटर पे पड़ता है। 21 मार्च को सूर्य की लंबवत किरणें कहां होती हैं? इक्वेटर पर होती हैं, यानी कि भूमध्य रेखा पर होती हैं, भूमध्य रेखा पर होती हैं। कहां होती हैं बच्चे? इक्वेटर पे, 21 मार्च को।
तो 21 मार्च को जो होता है उसे क्या कहते हैं? स्प्रिंग इक्विनॉक्स कहा जाता है, ठीक है ना। इस स्थिति को क्या बोलते हैं बच्चे? इसे हम वसंत विषुव कहते हैं, वसंत विषुव कहते हैं। क्या बोलते हैं बच्चे? वसंत विषुव कहते हैं, यानी कि इसे हम स्प्रिंग, ठीक है ना, E Q U I N O X होगा, ठीक है ना, इसे कहते हैं वसंत विषुव। तो यहां तक बात समझ में आई। ये दोनों जो डेट हैं 21 मार्च और 23 सितंबर, इन दोनों दिनों पूरी पृथ्वी पर, टोटल ओवरऑल पूरी पृथ्वी पर दिन और रात की लंबाई बराबर होती है, क्योंकि इन समय इन डेटों पर सूर्य की परपेंडिकुलर लाइट ना नॉर्थ, नॉर्थ हेमिस्फीयर में पड़ती है, ना साउथ में पड़ती है, ना दक्षिणी गोलार्ध में पड़ती है। इसलिए ध्यान रखिएगा, इस समय पर पूरी पृथ्वी पर पूरे दोनों गोलार्धों में दिन और रात की लंबाई समान होती है, यानी कि आपका शरद विषुव में और वसंत विषुव में, ठीक है ना। तो एक पॉइंट यहां पर नोट करना है आपको इसके नीचे, ठीक है ना, नोट करना है यहां पे 21 मार्च एवं 23 सितंबर को, 23 सितंबर को पूरी पृथ्वी पर, पूरी पृथ्वी पर दिन और रात की लंबाई, दिन एवं रात की लंबाई, रात की लंबाई समान होती है, समान होती है, इक्वल होती है, ठीक है ना भाई। चलो बात क्लियर है। अगर यहां पर किसी को बच्चे स्क्रीनशॉट वगैरह लेना है तो आप ले सकते हो एक बार, मैं छोटा करे दे रहा हूं, छोटा, ज्यादा छोटा तो नहीं हो गया, दिख रहा है ना आपको, दिख रहा होगा मतलब इतना तो कि आप समझ सको और लिख सको, ठीक है ना। तो पूरी पृथ्वी पर दिन और रात बराबर होंगे, इक्वल टाइम, ठीक है ना, दिन और रात का पूरी पृथ्वी पर।
और देखो एक और चीज समझना है, ये जो पोल्स है ना, ध्रुव जो होते हैं, ध्रुव, अब देखो यहां ध्यान से समझना है एक चीज मैं आपको जो दिखाना चाह रहा हूं, यानी कि आप कहते हो ना कि गुरुजी ध्रुवों पर छह महीने दिन छह महीने रात होता है, ऐसा क्यों होता है? तो यहां देखो ध्यान से, यहां पर देख रहे हो, यहां दक्षिणी ध्रुव अंधेरे में है, उत्तरी ध्रुव उजाले में है। पृथ्वी यहां आई, यहां पर आएगी तब भी बेटा दक्षिणी ध्रुव अंधेरे में रहेगा और उत्तरी ध्रुव यहां सूर्य का प्रकाश पहुंचेगा, उजाले में रहेगा। लेकिन जब पृथ्वी यहां पहुंचती है तो उत्तरी ध्रुव ऊपर को चला गया, दक्षिणी ध्रुव पे उजाला आ गया। यहां जाओगे दक्षिणी ध्रुव पर उजाला रहेगा, उत्तरी ध्रुव ऊपर की साइड रहेगा। यानी कि पृथ्वी के झुके होने के कारण छह महीने तक उत्तरी ध्रुव पर प्रकाश रहता है और छह महीने तक दक्षिणी ध्रुव पर प्रकाश रहता है। ठीक है ना भाई, तो बात समझ में आ रही है ना? तो एग्जाम में अगर क्वेश्चन पूछे कि ऐसा क्यों होता है कि छह महीने उत्तरी ध्रुव पर दिन और छह महीने उत्तरी ध्रुव पर रात होती है, तो कारण है पृथ्वी का अक्षीय झुकाव, पृथ्वी का अक्ष पर झुका होना, यही कारण है जिसके कारण छह महीने तक नॉर्थ पोल पे लाइट रहती है और छह महीने तक साउथ पोल अंधेरे में रहता है। ठीक है ना भाई। अब देखो एक चीज और समझनी है, अगर आपसे पूछे कि पृथ्वी पर वो कौन सा स्थान है जहां पर साल भर दिन और रात समान होते हैं, तो भैया इक्वेटर है ना, इक्वेटर, इक्वेटर पर, इक्वेटर मतलब भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा पर हमेशा दिन और रात बराबर होते हैं, हमेशा, हमेशा यानी कि सदैव दिन और रात बराबर होते हैं, दिन रात बराबर होते हैं। तो दिन और रात बराबर हमेशा कहां होते हैं? तो बेटा इक्वेटर पे होते हैं। अब आप कहोगे गुरुजी ऊपर वाले पॉइंट में और नीचे वाले में अंतर क्या है? मैं आपसे कह रहा हूं कि 21 मार्च और 23 सितंबर को पूरी पृथ्वी पर दिन रात समान रहते हैं, लेकिन इक्वेटर पे तो बेटा 24 घंटे चौबीसों मतलब हर साल हर दिन बराबर रहते हैं। उसका कारण यह है कि इक्वेटर पर तो सूर्य की किरणें थोड़ी बहुत बेटा हर समय पहुंचती हैं, हर समय। तो सूर्य देखो यहां भी इक्वेटर पे पहुंच रही हैं, यहां भी पहुंच रही हैं बच्चे, यहां पे, ठीक है ना, यहां पे भी पहुंच रही हैं, इक्वेटर पे यहां भी पहुंच रही हैं और इक्वेटर पे यहां। तो इक्वेटर पे सनलाइट परपेंडिकुलर पूरे साल रहती है, इसलिए इक्वेटर पे दिन और रात हमेशा बराबर होंगे। इक्वेटर पे सबसे ज्यादा गर्मी रहती है, इक्वेटर पर ऋतु परिवर्तन नहीं होता। एग्जाम में प्रश्न पूछता है आपसे, आपसे पूछेगा भूमध्य रेखा पर या पृथ्वी में किस स्थान पर ऋतु परिवर्तन नहीं होता। यहां क्या नहीं होता बच्चे? यहां पर ऋतु परिवर्तन भी नहीं होता है।
ऋतु परिवर्तन नहीं होता भूमध्य रेखा पर। क्यों नहीं होता? क्योंकि बेटा वर्ष भर परपेंडिकुलर सूर्य की लंबवत प्रकाश साल भर हमेशा यही रहता है इक्वेटर पे, ठीक है ना, हमेशा लंबवत किरणें पड़ती हैं, यानी कि सूर्य की परपेंडिकुलर लाइट यानी कि लंबवत किरणें, लंबवत किरणें हमेशा इक्वेटर पे होती हैं, हमेशा इक्वेटर पर, इक्वेटर पर होती हैं, यानी कि सूर्य का प्रकाश हमेशा पड़ता है, इसलिए यहां पर ऋतु परिवर्तन नहीं होगा, हमेशा गर्मी रहती है। सबसे ज्यादा वर्षा कहां होती है पृथ्वी पर? इक्वेटर पे होती है। सबसे ज्यादा बायोडायवर्सिटी कहां होती है? यही इक्वेटर पे होती है। तो भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा पर सूर्य की किरणें हमेशा पड़ती हैं पूरे साल, इसलिए आपने देखा होगा जब सर्दी का मौसम आता है तो भैया तमिलनाडु और केरल में तब भी गर्मी रहती है, लोग टी शर्ट में घूमते हैं। क्यों? क्योंकि तमिलनाडु इक्वेटर के पास में है। बात समझ आ रही है थोड़ी सी? तो यहां तक ये टॉपिक आपका पूरा हो जाता है भैया। आगे बात करते हैं, आपका थोड़ा सा टॉपिक एक और डिस्कस कर लेते हैं। ये समझ में आ गया ना सभी बच्चों के? जल्दी से कमेंट करके बताओ। अगर पूछे दिन रात छोटे बड़े होने का कारण, पृथ्वी का अक्षीय झुकाव। दिन रात होने का कारण, दिन रात क्यों बनते हैं? पृथ्वी का अक्षीय झुकाव। पृथ्वी पर ऋतु परिवर्तन होने का कारण सूर्य का पृथ्वी के चारों ओर घूमना, सॉरी पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर घूमना और पृथ्वी का अक्षीय झुकाव, दोनों कारण मिलके, ठीक है ना भाई। चलो सारी चीजें क्लियर हैं यहां तक। तो भैया अब बात कर लेते हैं आपका एपीहेलियन एंड पेरीहेलियन, अपसौर और उपसौर, अपसौर तथा उपसौर, ठीक है ना भाई। कल मैं ज्वार भाटा और आपका वियुति, वियुति और बच्चे सिजगी के बारे में थोड़ा एक्सप्लेन करूंगा। Aphelion and perihelion, aphelion and perihelion. आपको पता है हमारी पृथ्वी जो है बच्चे सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, और कैसे मार्ग में लगाती है? दीर्घ वृत्ताकार मार्ग में लगाती है, ठीक है ना। तो दीर्घ वृत्ताकार मतलब इलिप्टिकल पथ में, इलिप्टिकल पथ का मतलब है कभी तो हमारी पृथ्वी सूर्य के नजदीक पहुंच जाएगी और कभी बच्चे दूर चली जाएगी, ठीक है ना। कभी दूर चली जाऊंगी, कभी पास आ जाऊंगी, लेकिन तेरे हाथ नहीं आऊंगी, ऐसी बात कहती है। तो ऐसा कुछ मार्ग होता है, यानी कि थोड़ा ठीक नहीं बना है, थोड़ा ठीक बना लेते हैं। और तो यहां देखोगे आप, ये हमारी पृथ्वी है और ये हमारा सूर्य है। यहां आप देखोगे तो कभी तो हमारी जो पृथ्वी है ना बच्चे, वो पास आ जाती है, कहती है कि मैं तेरी हूं, मक्कड़ बनाती है, मक्कड़, ठीक है ना, वादे करती है झूठे। और कभी क्या होती है बच्चे, कभी दूर चली जाती है। अब आप देख रहे हो ना, यहां पृथ्वी आ गई है, यहां दूर है, ये एलिप्टिकल पथ है, पूरा चक्कर कितने में होता है, एक साल में पूरा होता है। तो बच्चे जब पृथ्वी सूर्य के पास होती है, पास, ये अर्थ है, ये हमारा सन है, ये हमारी अर्थ है, दो कंडीशन ली है मैंने आपकी। तो जब पास हो, तो जब पृथ्वी पास होती है तो होती है चौदह दशमलव सात करोड़ किलोमीटर दूर, ठीक है ना भाई, चौदह दशमलव सात करोड़ किलोमीटर, इतनी दूरी होती है सूर्य और पृथ्वी के बीच में, ठीक है ना। तो जब नजदीक आ जाए, जब नजदीक आ जाए, इस सिचुएशन को कहा जाता है बच्चे आपका पेरिहीलियन। पेरिहीलियन, पेरिहीलियन को उपसौर कहते हैं, उपसौर। और यह घटना कब घटित होती है? यह घटना घटित होती है तीन जनवरी को। अब आप कहोगे गुरुजी जब पृथ्वी जनवरी में नजदीक आएगी सूर्य के तो गर्मी पड़नी चाहिए, और मैंने आपको पहले ही बताया था कि पास आने से गर्मी सर्दी का प्रभाव नहीं होता, ऋतु परिवर्तन नहीं होता उपसौर अपसौर से। ऋतु परिवर्तन कैसे होता है? पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करना और अक्षीय झुकाव, यानी कि सूर्य की किरणें जहां पड़ेंगी पृथ्वी पर वहां गर्मी होगी, और जहां लंबवत किरणें नहीं होंगी वहां सर्दी होगी। सन भी रोटेशन करता है, किसने कहा था? नहीं करता है बेटा, सन अपनी जगह फिक्स है, सन रोटेशन नहीं करता, ठीक है ना। यानी कि बच्चे सूर्य परिक्रमा तो करता है, किसकी? अपनी गैलेक्सी की परिक्रमा करता है, जिसे कॉस्मोस ईयर यानी कि ब्रह्मांड वर्ष कहते हैं, ठीक है ना। बात क्लियर हो रही है यहां तक? तो तीन जनवरी को आपसे पूछेगा उपसौर की घटना कब होती है, तीन जनवरी को, यानी कि बच्चे जब पृथ्वी क्या होती है सूर्य के नजदीक चली जाती है तो इस घटना को क्या बोलते हैं? उपसौर कहते हैं, उपसौर, ठीक है ना भाई। और ये पथ जो है इसे एलिप्टिकल पथ कहा जाता है, मैंने आपको पहले भी बताया है। और पृथ्वी और सूर्य के बीच का मैंने आपको ध्यान होगा ना, औसत दूरी बताई थी, एवरेज डिस्टेंस। सूर्य और पृथ्वी के बीच में एवरेज डिस्टेंस कितना है, औसत दूरी कितनी है, शाह वैसी वाली बना लेना, ठीक है ना, औसत दूरी कितनी है जल्दी से बताओ। तो मैंने आपको बताया था सूर्य और पृथ्वी के बीच में चौदह दशमलव नौ आठ करोड़ किलोमीटर की दूरी है।
क्योंकि ये दूरी बराबर नहीं रहती, पृथ्वी कभी दूर होती है कभी पास होती है। तो यानी कि मैंने आपको एवरेज बताया, औसत दूरी पूछे तो इतनी है। जब नजदीक होती है बेटा तो 14.7 करोड़ किलोमीटर दूरी हो जाती है। कभी पृथ्वी क्या होगी, दूर चली जाएगी, दूर चली जाएगी सूर्य से। जब दूर जाती है तो दूरी बढ़ जाती है, यह दूरी हो जाती है 15.21 करोड़ किलोमीटर, 15.21 करोड़ किलोमीटर। जब पृथ्वी दूर चली जाती है, ये कब होती है कहानी? ये 4 जुलाई को होती है। कब होती है बेटा? 4 जुलाई को। 4 जुलाई को होता है ऐसा। और जब दूर जाती है तो इस घटना को क्या कहा जाता है? इसे हम अपसौर कहते हैं। क्या बोलते हैं बच्चे? इसे हम अपसौर कहते हैं। अपसौर, अपसौर को क्या कहा जाता है? एपीहीलियन बोलते हैं, ठीक है ना, एपीहीलियन कहते हैं। बात क्लियर है यहां तक? सभी बच्चे कमेंट करके बताएंगे कि सर सारी चीजें समझ में आ गई, जल्दी से बताओ। तो आपसे पूछेगा उपसौर की घटना कब होगी? 3 जनवरी को। उपसौर में पृथ्वी सूर्य के पास होती है और अपसौर में बेटा दूर होती है, ये होती है 4 जुलाई को, ठीक है ना। इससे बच्चे गर्मी, सर्दी या ऋतु परिवर्तन नहीं होता है। क्यों नहीं होता? क्योंकि पृथ्वी और सूर्य के बीच में बहुत ज्यादा डिस्टेंस है। अगर पृथ्वी थोड़ा सा पास भी आ जाएगी तो गर्मी सर्दी पर इसका प्रभाव नहीं पड़ेगा। गर्मी सर्दी या ऋतु परिवर्तन पृथ्वी के परिक्रमण और अक्षीय झुकाव के कारण होते हैं, जो फिनोमिना मैंने आपको यहां ऊपर बताया है, जो यहां ऊपर सिखाया है, ये पूरी चीज, ये पूरी चीज ही ऋतु परिवर्तन की है। ऐसे ऐसे ऋतु परिवर्तन होता है कि सूर्य की किरणें कहां लंबवत हैं। अगर कर्क रेखा पर लंबवत होती है तो उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु आ जाती है। अगर बेटा मकर रेखा पर लंबवत होती है, ये क्यों हुई लंबवत? क्योंकि बेटा पृथ्वी घूम के यहां से यहां आ गई और पृथ्वी झुकी हुई है, झुकी होने के कारण उत्तरी गोलार्ध अंधेरे में चला गया, यानी कि यहां लंबवत किरणें नहीं पहुंच रही हैं, तो यहां उत्तरी गोलार्ध में सर्दी हो गई दिसंबर में और बच्चे यहां पर गर्मी हो गई। बात समझ में आ गई? बहुत बढ़िया, गजब एकदम, सभी चीजें समझ में आ गई हैं। कल की क्लास में युति, वियुति, सिजगी, चंद्र ग्रहण, सूर्य ग्रहण, ज्वार भाटा, ये टॉपिक डिस्कस करेंगे बच्चे, ठीक है ना। चलो आशा करता हूं क्लास अगर अच्छी लगी होगी तो लाइक वाइक अपने आप कर ही दोगे आप, उसमें कहने की जरूरत है ही नहीं आपसे, ठीक है ना। तो चीजों को समझिएगा, ये समझने वाला टॉपिक है और आप समझने की कोशिश करोगे तो मैं बिल्कुल समझाऊंगा, बिल्कुल परेशान ना हो आप, ठीक है ना। 4 जनवरी होगा या 3 जनवरी? बेटा यहां पर मैंने आपको बताया, क्या बताया, मतलब मैंने आपको बताया है, एक बताया आपका 3 जनवरी होगा, 4 जनवरी नहीं होगा, 3 जनवरी होगा बच्चे, 3 जनवरी ठीक है। ठीक है बच्चे, love you, take care, bye bye, कल की क्लास में मिलेंगे, ठीक है ना।